Hello people, welcome to the Maniesh Paul podcast. और आपको पता है यहाँ पे जो भी गेस्ट आते हैं बड़े कमाल के आते हैं, और आज वो गेस्ट हैं जो जनरली सुबह सुबह साढ़े सात आठ बजे मेरे साथ बातें करती हैं। हम लोग थोड़ी गॉसिप करते हैं, थोड़ी थोड़ी बिचिंग भी करते हैं, लेकिन फिलहाल मैं बता दूं भैया ये एक लेजेंड है। नहीं, लेजेंड का मतलब ये नहीं कि आगे कुछ नहीं करने वाली, बहुत कुछ करती हैं, एक से बढ़कर एक ब्लॉकबस्टर दी है और गाने जो कोरियोग्राफ करती हैं कमाल के करती हैं, और मेरे साथ बातें तो और भी कमाल करती हैं। हमारी इंडस्ट्री की जान शान और मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त यस Farah Khan. Farah,
वाह, क्या इंट्रो है यार मनीष, थैंक यू यार। एक तो मैं बोलना चाहती हूँ, what a amazing name for your show यार।
हाँ, okay,
मतलब इतना क्रिएटिव, इतना original, unique, the Maniesh Paul podcast.
thank you,
मतलब कितना टाइम लग गया होगा ये नाम सोचने में ना।
thank you so much. देखा, ये मेरे पॉडकास्ट के नाम की धज्जियां एक ही इंसान उड़ा सकती थी और वो है
नहीं नहीं, मतलब तू मनीष मल्होत्रा पॉडकास्ट भी रख सकता था। हाँ,
thank you so much, thank you Farah ma'am, मुझे बहुत खुशी है, बट आने के लिए बहुत बहुत
बट बट तू मुझे फारा मैम क्यों बोल रहा है कमीने?
हाँ वैसे ये भी है, मैं तो मैं वैसे बता दूं, मैं फराह को कभी भी फराह मैम नहीं, हमेशा फर्रू बुलाता हूँ।
अ, ये क्यों है? हाँ, ऑफ कोर्स।
तो बिल्कुल ये मेरी फर्रू ही है।
हाँ हाँ, तो
और फर्रू और मैं आई थिंक, uh, मेरे ख्याल 2009 में, uh, एक रियलिटी शो आप जज थी, नहीं, डांस इंडिया डांस, उसका, उसका एक सीज़न था which was a special season, और उसमें मैं नया नया कौला होस्ट आया था और फराह वहाँ पे
कब मिले थे हम लोग? नच बलिए, नच बलिए four डांस इंडिया डांस। हाँ, correct करेक्ट करेक्ट। एक पे तू रेड, सिर्फ रेड कार्पेट होस्ट कर रहा था, करेक्ट?
यस रेड का बहुत से अवार्ड नाइट्स पे मैंने यस
एंड मैंने उन-, तभी इसको बोला था that he is actually very good, and I told the these guys also you should keep him on the host, this boy was very good.
हाँ yes I totally agree to that, बिल्कुल बोलना है।
और ये तुझे बोलना है लोगों को कि जब तो कुछ नहीं था तभी, तभी भी I was nice to you, तभी I was more nice to you.
<laughs> yes and मैं ये भी बता दूं More nice, और मैं बता दूं ये ऑन रिकॉर्ड बताना चाहता हूं कि पहली बार अगर मुझे किसी फिल्म स्टार ने अपने घर पे पार्टी पे बुलाया था, बिकॉज मैं यार दिल्ली से आया था, मुझे तो पता भी नहीं था, हमने सुनी थी पार्टीज, पहली बार मुझे किसी ने बुलाया था वो थी फारा, और मुझे बड़ी खुशी हुई थी तब मैं <laughs> उसके बाद भी आज भी सिर्फ फराह ही बुलाती हैं और मैं हाँ करेक्ट।
हम्म, घर पे पहली और आखिरी बार मैंने ही बुलाया मनीष को पार्टी पे। <laughs> नहीं नहीं, मैं तेरे को करण की भी तो पार्टी पे मिली थी, तू गेट क्रैश किया था ना तब।
<laughs> तो मैंने फराह से पूछा था फराह आप हो? उन्होंने कहा ऑब्वियसली मैं, मैंने कहा दूसरा बताओ गेट कौन सा खुले, मैं वहां से अंदर आता हूँ।
<laughs> हाँ।
तो वहां पे भी मुझे इन्होंने ही बुलाया था। But Farah thank you so much for for coming here and more than that कमाल का जो एंटरटेनमेंट आपने क्रिएट किया।
अरे आई लव यू यार Manish,
यू नो फराह और मैं अब इतने दोस्त हो चुके हैं, हम कभी इतनी फॉर्मल बात नहीं करते, बट आज मैं करना चाहता हूँ कि अगर मैं बात करूँ इंडस्ट्री में आइकॉनिक फिल्म मेकर्स की, तो मेरे लिए फराह का नाम सबसे ऊपर है।
नहीं करते। अरे ये सब पहले तूने नहीं बोला मुझे कभी।
बिकॉज आप बात करो, मैंने कभी नहीं बोला, तभी आज मैं कह रहा हूँ ना इतना फॉर्मल हो रहा हूँ, मैं हूँ ना, Om Shanti Om, happy new year, I think कोई भी यस मैं I was about to come to that, उसमें iconic, और उसमें जो मेरा कैमियो था आई थिंक जो <laughs>
Don't forget iconic Tees Maar Khan, it is a iconic film, don't forget. हाँ, पनवती तू ही था उस पिक्चर में साले।
उसमें बट क्या चीज़ है ना आप देखो मैं मिस्टर इंडिया का बेटा बना था और फाइनली मैंने मिस्टर इंडिया के साथ जुग जुग जियो मैं काम भी किया काम।
क्या था मिस्टर इंडिया बना था तो। हाँ। सोचो सोचो कर फुल सर्कल देखा मैंने।
आपका विजन देखो कहाँ आप, आपको पता था ये होगा। लेकिन फराह आपकी फ़िल्मों की अगर बात करें सुपरहिट तो होती हैं ब्लॉकबस्टर्स होती हैं लेकिन उसकी जो यूएसपी मुझे लगती है ना जो कैरेक्टर्स आप चुनते हो चाहे वो सतीश शाह जी का कैरेक्टर हो चाहे वो बिंदु जी का कैरेक्टर हो चाहे आई थिंक जो आपने सुष्मिता सेन को जिस तरह पोर्ट्रे किया कोई नहीं कर पाया। तो ये आप सोचते हो या आपने कहीं देखे हैं?
देखो ये ना मनीष तो ये जो सा, सारे मैं हूँ ना मैं जो एटलीस्ट कैरेक्टर्स थे वो हम एक बहुत छोटी हाउसिंग सोसाइटी होती है ना कोऑपरेटिव पुरानी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी तो हम नेहरू नगर हाउसिंग सोसाइटी में पले बड़े साजिद मियन।
हाँ। हाँ जी करेक्ट ओके
तो ये वो सब वहाँ की लोग थे आंटीज और अंकल एक अंकल थे जो थूक के बात करते थे तो सब बच्चे हम लोग ऐसे मतलब वो भी था ना हम ऐसे पेपर पेपर रखते थे या किताब रख लेते थे।
देखे हो। <laughs> हाँ हाँ हाँ।
फिर एक वीना आंटी थी जो उनको उनकी इंग्लिश ऐसी थी। हाँ और एक जैन अंकल थे।
ओके हाँ। हाँ।
My wife is calling you in the balcony वैसे टाइप की जो इंग्लिश थी ना meet me in the back side हाँ तो वो सब हमने वो क्योंकि जो मेरा को राइटर था राजेश साथी वो भी नेहरू नगर का ही था।
हाँ। हाँ। अरे वाह ओके।
तो हम दोनों ने फिर वहाँ से कैरेक्टर्स काफ़ी अभी Sushmita Sen was I think everybody's ideal every boy I knew including my brother had a teacher including you I am sure who had a crush on some hot teacher तो वो सब टीचर्स को हमने डालकर मिस चांदनी चोपड़ा बना दिया क्योंकि she was Yash Chopra की हीरोइन हाँ वो जो हाँ।
या absolutely hundred percent. क्या बात है। मतलब वो जो पल्लू हो रहा है और जैसी वो जो शाहरुख सर देखते थे और वो वायलिन बजने लगती थी मतलब क्या विजन था वो आई थिंक हाँ ये तो है।
हाँ वो हाँ। हाँ। हाँ वो वो ह्यूमर तो हम हमारा फोर्टे है वो रोमांस में भी ह्यूमर डालना है हमको हाँ।
हाँ ये तो है मतलब कहीं भी ऐसा नहीं लगता ह्यूमर कहीं भी ऐसा नहीं लगता फोर्स्ड है बड़ा नेचुरल लगता है and people connect to it very well.
Yeah, because all these characters you'll know. Some teacher who spits on you while talking and और जो लिस्प करते हुए हाँ थूकते हैं हाँ।
हाँ। <laughs> आप तो लिस्ट करते हैं और थूकते हैं और बाद में और कई बार वर्स्ट होता है थूक पड़ भी गई और अब कुछ नहीं।
And you can't and you can't remove it also हाँ करेक्ट हाँ हाँ बहुत टाइम
<laughs> आपके साथ हुआ है? देखा ये होता है ठीक है।
बट मेन थिंग था जब Shahrukh and Satish used to shoot it was very difficult हाँ।
But but actually I want to ask कि वो एक्चुअली थूकते थे?
हाँ हम लोग उसको पा, थोड़ा पानी पिलाते थे सो दैट वो एक्चुअल तो देखेगा और हमने उसको बैकलाइट किया था तो वो थूक दिखती थी।
ओ हाँ वो दिखती थी थुम क्या कहना चाहते हो बताओ थुम और शाहरुख सर
हाँ हाँ हाँ। और शा, शाहरुख हंस हंस के मतलब पाँच छह ऐसे कर लेना क्योंकि बार बार थूक रहा है वो तेरे मुँह पे। This was also pre Covid so we were fine अब ऐसा सीन नहीं हो सकता कभी नहीं।
या अब कोविड के टाइम पे होता तो नहीं हो सकता। अब तो बहुत से सीन नहीं हो सकते बिकॉज़ आजकल हमें ह्यूमर भी बहुत कंट्रोल्ड रखना पड़ता है।
Correct
फराह
woke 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 humour
मैं एक बात जानता हूं कि फराह का sense of humour is one of the best sense of humours and I think हम हाँ देखो मतलब देखो ना हम लोग स्टेज पे जब जाते हैं तो क्या धमाल मचाते हैं बट अब फराह आप फील करते हो बिकॉज़ हम लोग पहले ज़्यादा खुल के बोल लेते थे है ना बहुत कंट्रोल्ड रहना पड़ता है।
अभी तेरे को झेल रही हूँ इतने साल से तो ऑब्वियसली होएगा ही। हाँ। अरे नहीं नहीं अभी तो वो नहीं कर सकते।
बहुत।
बट do you think कहीं ना कहीं उससे ह्यूमर डेड हो रहा है?
आई थिंक पीपल का ह्यूमर चला गया है मनीष, क्योंकि हर चीज़ पर लोग ऑफेंड हो रहे हैं।
हम्म। हाँ यार।
थोड़ा सेंस ऑफ ह्यूमर होता है ना तो आदमी, मैं तो I am तो so used to taking jokes on myself and Shahrukh also कि हम लोग पहले अपने ऊपर जोक कर लेते हैं कि आप मत, आप रुको, पहले हमको अपनी बेइज्जती करने दो फिर आप करना।
हाँ। एब्सोल्युटली। हम्म हम्म। हाँ।
But people get very offended about everything.
हम्म।
और uh, मैं तो बहुत डरी भी रहती हूँ क्योंकि जब मेरे सेट पे मेरे हाथ पे माइक आता है तो फिर तो मतलब पीपल दूर दूर से आते हैं शूट देखने कि अब फारा माइक पे क्या बोलेगी।
<laughs> हाँ।
तो I have to really control, क्योंकि मेरे ऐसे कुछ चॉइस वर्ड्स होते थे जो अब बैन हो चुके हैं वो वर्ड्स।
<laughs> हाँ। करेक्ट।
तो नकाना
आई थिंक एक दो वर्ड मैंने भी सुने थे जब मैं शूट कर रहा था आपके साथ उस टाइम।
करेक्ट करेक्ट, तो तो वेरी लकी, जो वो वर्ड सुनता है वो बहुत आगे तक जाता है।
हाँ। या। देखिए ज़िंदगी में बहुत आगे पहुंचा।
हाँ हाँ,
इन्होंने मुझे कई बड़े प्यारे प्यारे हिंदी के शब्द बोले थे। हालांकि मेरा सीन एक छोटा सा था, मैं टेबल पे डांस कर रहा हूँ। सोचिए कि मैं कितना बुरा कर रहा था कि उसमें भी मुझे वो शब्द सुनने को मिले थे। वो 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 अगर वो शब्द नहीं आते तो मेरे को एक बार पूछना पड़ता, फराह आप ठीक हो ना जब ऐसे शब्द या मौजा।
वो तो मेरा प्यार है, सबको नहीं देती मैं वो। Correct, my my dancers come and ask me, ma'am you didn't give any bad words today.
<laughs>
So then I said, है ऐसे ये तुम लोगों ने मेरे को कैरेक्टर बना दिया है अभी।
बताओ अपने आप में कैरेक्टर।
अब कोई सीरियसली नहीं लेता है, सब हंस रहे हैं, मतलब उनको मैं डांट रही हूँ, सब हंस रहे हैं अभी।
हाँ। हाँ तो मजा आ रहा हो।
हाँ, उनको मजा आ रहा है।
हम्म, नहीं बट वो एक्चुअली है बिकॉज मैंने देखा है, आपके साथ ये चीज़ देखी है, चाहे जिस तरह के भी शब्द आ रहे हों, बट वो एक अंदर प्यार जो है ना वो आपका है for everybody around.
तो
I have never seen Farah in a bad mood, in a foul mood, मतलब वो जो गंदे वाला मूड होता है ना।
नहीं नहीं वैसा नहीं है, I love being on set.
<clears throat> हाँ
और मेरी एक खासियत है, शाहरुख ने कोई किसी को बोल रहा था कि वो स्पॉट बॉय को भी उतनी गाली देगी और शाहरुख को भी उतनी गाली देगी।
करेक्ट।
आई डोंट डिस्क्रिमिनेट बिटवीन के कोई होता है ना कि they treat the stars very well and they treat the assistant very badly and they treat the dancer, नहीं, मेरे लिए सब इक्वल है।
हाँ हाँ नहीं ये बात है,
I treat everyone very bad.
ये <laughs> ये ये बात है।
<laughs>
लेकिन हाँ ये है कि लंच टाइम तक आपको गालियां भी पड़ रही होती हैं, बट उसके बाद जो लंच मिलता है ना बॉस, मतलब ये बड़े बड़े तांबिए बिरयानी के आ रहे हैं, फिश के आ रहे हैं, चिकन आ रहा है।
देखो भाई, आजकल मुझे लोग ना सिर्फ केटरिंग के लिए ही ले रहे हैं। मुझे ये अब अंदाज़ा लग गया है कि मैं अब वो बन के वो farah khan से अब मैं केटरर बन चुकी हूँ।
<laughs>
तो पहले मुझे मैम आपकी शूट है लेकिन आप खाने में आप खाना लाओगे ना, तो मैं ऐसे लाऊंगी तब वो शूट बुक करते हैं।
हाँ बट ये तो है क्योंकि आप खाना इतना सारा लाते हो, इतना जबरदस्त।
नहीं, because I like feeding people, it's nice, क्योंकि ना लंच पे सब अभी अपने अपने वैन में घुस जाते हैं, तो वो वाला ट्रेडिशन चला गया है जो पहले वैन्स नहीं होती थी तो everybody would sit together.
हाँ। हम्म। हाँ।
So at least मेरे सेट पर even if I am shooting for a day और I am doing a show for you और व्हाटएवर, आज मैं खाना नहीं लाई हूँ, सॉरी।
Correct correct. <laughs> नहीं नहीं आज हम लाए हैं, डोंट वरी।
हाँ ठीक है, आज तो नाश्ते के टाइम पे तुम लोग कर रहे हो ना शूट।
हाँ। <laughs>
हाँ, तो आई लाइक के सब साथ में बैठकर एक रूम में या एक टेबल लगे और सब एटलीस्ट खाना साथ में खाएं।
हाँ। हाँ। बट आपको लगता है ये कल्चर कहीं ना कहीं अब थोड़ा कम हुआ है because वो थोड़े से वो थोड़ा सा वो हो गया ना सारे।
कम नहीं, डिसअपियर हो चुका है। नहीं भाई, अभी सबके सेपरेट शेफ्स हैं, सबका शेफ बन रहा है।
हाँ मतलब
फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का सैलेड आ रहा है आपके लिए, और सैलेड खाने के बाद वो मेरे से पूछते हैं मैम घर से क्या है, मैंने साले फोर्टी थाउजेंड मुझे दे देता।
देख रहे हो आप ये हाँ ये <laughs> तो बट मैंने देखा है फराह जब भी शूट पे होती है या फराह की शूट पे जाओ तो सब लोग ना वो वो एक माहौल जो होता है ना मैं उसको पुराना माहौल कहता हूँ क्योंकि अब वो माहौल नहीं है कि सब एक साथ बैठ के खाना खा रहे हैं।
हाँ, इट्स इम्पोर्टेंट यार, थोड़ा मजा करें। Shoot days are very should be full of fun and you know,
और और वैनिटी में होता है और कोई ये नहीं है कि मैं बैठूंगा कहाँ या पहले मुझे हाँ तो वैनिटी में बैठते हैं वरना बाहर पूरा टेबल लगता है और खाना आता है।
या तो मेरी वैनिटी में अगर सिर्फ पाँच छः जने तो हम अब मेरी वैनिटी में लगता है टेबल। हाँ, बट इट्स फन ना, एंजॉय करना चाहिए।
यार ये चीज़ें आई थिंक बड़ी अमेजिंग है एंड आई होप ये वापस आए।
हाँ, ये नहीं आती वापस, क्यों लोग खाना खाना ही छोड़ दिया लोगों ने।
हाँ ये भी है।
पत्ते खा रहे हैं, पत्तों को अब टेबल पे बैठ के क्या खाए कोई आदमी।
<laughs> बट पत्ते क्या आज तो आपने भी वेट वेट काफ़ी लूज कर लिया एकदम से ये मतलब क्या?
एकदम नहीं है भाई, छः महीने लग गए हैं मेरे को, एकदम से नहीं होता कुछ भी।
<laughs> दिल से निकले एकदम से छः
छः महीने से कोशिश जारी है और थोड़ी और कोशिश थोड़ा जारी रहेगी।
छः नहीं बट आई मस्ट से कि आपने वेट अच्छा लूज किया है and which is
देखो मेरा एक्चुअली टारगेट था कि आईफा है फेब्रुवरी में, तो मैंने अगस्त में चालू किया कि अब आईफा तक मैं दस किलो कम करूंगी, वो हो गया।
अच्छा। <laughs>
अब आईफा बाकी यहाँ मई में चला गया, मेरे को कंटिन्यू करना पड़ेगा डाइट।
हाँ। तो <laughs> तो अभी मई तक तो she may have to be on a diet only हाँ थोड़ा सा मतलब कर लोगे।
आई मे अभी, हाँ अभी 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 सब तुम अभी मुझे ऐसी गंदी नज़रों से देख रहा है तो मुझे लग रहा है कि मुझे डाइट कंटिन्यू करना चाहिए।
<laughs> हम्म, काश थोड़ा वेट और लूज हो जाए then I far will go far <laughs> but <laughs> connecting बीच में कॉमन डोर लेकिन फराह मुझे ये बताओ आपने इतनी फ़िल्म बनाई अगर मैं पूछूं आपकी फेवरेट कौन सी रही जहां obviously you can't choose one of your babies
हाँ हो जाएगा, हो जाएगा। <laughs> connecting rooms लेना। नहीं, I can actually. देखो यार मनीष, अपना पहला प्यार हमेशा याद रहता है।
हाँ। हाँ।
So for me it's always Main Hoon Na, because I think we were the most, I was the most pure at that, you know, कि वो हमको वो डर नहीं था कि यार ऐसे करेंगे तो ऐसा हो।
हाँ। हाँ। हाँ।
We were just so so happy कि मेरे को पिक्चर मिल रही है बनाने, और हमारे माइंड में ये था कि हम तो शोले बना रहे हैं, बस शोले हम ही बनाएंगे, मतलब यही था रोज जाकर चलो शोले बनाते हैं।
हाँ। हाँ। <laughs> हाँ, अरे वाह!
And just the energy on that set was amazing.
hmm.
वो ओम शांति ओम में भी था, हैप्पी न्यू ईयर में भी था, बट वो ना थोड़ा हम जेडेड हो जाते हैं कि हमको लगता है हमने लास्ट टाइम ये किया था, ये क्रिटिक, थोड़ा वो बैक ऑफ द माइंड थोड़ा हम uh, क्या बोलते हैं, थोड़ा टेंटेड हो जाते हैं हम, you know.
हाँ। करेक्ट। हम्म। रहता है। हाँ, करेक्ट, करेक्ट। हम्म।
जैसे बच्चा पहली बार भागता है तो लगता है ना मैं रेस जीत गया हूँ, भले उसको वो बाद में मालूम पड़ता है कि अरे मैं सिक्स्थ आया हूँ या seven.
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
So that pureness was there in Main Hoon Na and it was with everybody.
हाँ। या।
The whole unit, all my, हम दार्जिलिंग गए थे और कोई बैकग्राउंड जूनियर आर्टिस्ट नहीं लेके गई थी, मैं सौ डांसर्स लेके गई थी।
हाँ।
तो you know every morning we to play Main Hoon Na songs और सब सुबह डांस करके और वहीं हॉस्टल, वही स्कूल में रह रहे थे सब, उसके जो डॉमेट्रीज थे सब वहीं रहते थे।
हाँ, क्या बात है। हाँ। हाँ, हाउ नाइस यार।
फिर मेस में खाना लगता था, तो सब लाइक अ स्कूल सब।
हाँ, How nice यार, मुझे सुन के इतना मजा आ रहा है या।
It was really beautiful. हाँ, it was रियली. अभी भी डांसर्स मेरे को बोलते हैं ma'am that outdoor, we never had a outdoor like that.
हाँ, बट आप आप वैसे वाले
और सोचो शाहरुख आठ बजे उठ के आता था, मतलब सोचो अब करेक्ट, हाँ
क्या बात करें, आठ बजे तो कई बार वो सोने जाते हैं। हाँ, because शाहरुख सर का है, Shahrukh sir loves to work in the night.
Night, हाँ, बट वहाँ तीन बजे सनलाइट चली जाती थी, तो वो आठ बजे तो he was so excited to, yeah it was really one of the most I think beautiful experiences.
अच्छा, how nice. हाँ।
Om Shanti Om also we had lot of fun, but उसमें आउटडोर नहीं था, तो हम फिल्म सिटी में थे, बहुत हँसते थे, बहुत।
हम्म, हाँ। हाँ।
Happy New Year, we had a great time because we went.
हाँ, दु, आपने दुबई में ही पूरा, हाँ।
Tees Maar Khan also we had a good time, not maybe as good as Main Hoon Na, because somewhere I feel Shahrukh और मेरा जो एक रैपो है that is hard to match, you know.
hmm. हाँ। या very true.
Also it's the the just the humour and वो कुछ भी बोल सकते हैं।
या because I think I I have realised, because मैंने भी बहुत स्टेज शेयर किया आपके साथ भी, शाहरुख सर के साथ भी, but the sense of humour Shahrukh sir has, it is unbeatable.
हाँ, that
Because मैं, हाँ, मुझे मुझे <clears throat> मुझे एक बात याद आती है शाहरुख सर की।
that's what we connected on that only. I mean इतने साल पहले।
मैं अब नया नया होस्ट बना था, मैं एक पुलिस शो कर रहा था, तो राइटर ने सारी चीज़ें शाहरुख सर के लिए लिखी थी, सारे पंचेस।
हाँ, अच्छा,
एंड आई रिमेंबर, तो मैं वैन में ना खड़ा था और शाहरुख सर की वैनिटी में पहली बार को तो मुझे बड़ा, अरे बैठ ना यार बैठ तुम, मैं ना बैठ नहीं सर, तो उतने में पढ़ा उन्होंने, कहते हैं अरे यार ये तूने सारे पंचेस मेरे लिए लिखे हैं, तो वो खड़ा होने आया क्या?
हाँ हाँ, हाउ स्वीट. देखिए क्वालिटी जो है ना,
तो मतलब मैं ना, मैं तो मुझे पंच भी याद होने का, अरे मनीष तू ना एक काम करना सर, आपका वो वाला स्टेप जो है ना वो बड़ा अच्छा लगता है, तो मैं खुद ही कहूँगा अरे नहीं यार स्टेप नहीं है, मैं तो ऐसे कर रहा था, कोई मेरे हाथ में चवन्नी रख गया, तू बोलना मेरे को।
हाँ हाँ।
तो मुझे ऐसा लगा, मैंने कहा क्या बात कर रहे हो, द शाहरुख खान।
और आजकल क्या होता है, आज सब बुलाते हैं मनीष को ये लाइन क्यों दी है, काटो ये मुझे दे दो।
आजकल तो
ये क्वालिटी जो है ना, that is why he is the king.
यार ये बड़ी खत्म होती जा रही है फरा, मतलब हाँ, ओ हाँ
But only that वो पुराने उसी पठान, आप लास्ट का सीन देखो और आपको सच्ची लगता है सच बोल रहे हैं दोनों यार। अब इन दोनों के बाद कौन है यार, कोई नहीं है, कोई इनको ही संभालना पड़ेगा, कौन है अब वो लेवल के, वो बिग हार्टेडनेस, दैट कॉन्फिडेंस के, यू नो आजकल सभी हिले हुए हैं, सब हिले हुए हैं।
हाँ <laughs> कौन है, हमें ही संभालना पड़ेगा। हाँ, बिल्कुल नहीं, बिकॉज ये हाँ। हाँ, सब हिले हुए हैं, सबको लगता है मैं, हम तो इतना, मतलब मैं इतने अवार्ड नाइट होस्ट करता हूँ, वो पहले जो उनके पीआर होते हैं आ जाते हैं, ये मत बोलना, वो मत बोलना, ऐसे मत करना, एंड आई थिंक कनेक्ट ही नहीं आता।
पहले काट, हाँ हाँ, ये इसलिए कोई कनेक्ट ही नहीं आता है ना लोगों के साथ।
लाइक अभी मैं आपको बता रहा हूँ, ये पॉडकास्ट हम कर रहे हैं, फराह ने मुझे एक बार भी नहीं पूछा तू क्या पूछने वाला है, बल्कि मेरे राइटर साहब ने इनको कॉल किया, तो चुप कर, मैं अपने आप कर <laughs> हट जा, बीच में से देख लेंगे।
और मैंने उसको बोला <laughs> बेचारा कल्पेश किधर है?
<laughs> ये खड़े हैं वो बेचारे दबे।
ओ कल्पेश हेलो <laughs> सॉरी।
बट यार आई थिंक ये अमेजिंग चीजें जो है होती हैं लाइफ में, लेकिन आज फराह जो है वो एक अलग लेवल पे हैं। She is a star, she is a celebrity, but नहीं आप क्या बात कर रहे हैं, नहीं आप आप मानते नहीं हो अपने आप को, which is again a good quality, because आज वो भी हैं बहुत सारे जो है नहीं पर अपने आप को सुपरस्टार बोलते हैं।
I am not, I am not a star. हाँ, हाँ, बट वो अपने आप को देखो पहले। I, I always compare, I work with Shahrukh, Salman and all, उनके बाद how can anyone say that I am a star?
hmm.
You can't.
But यार ये ये आई थिंक ये एक चीज़ सीखने वाली है कि ऑलवेज बी हम्बल। हम जो अचीव करते हैं वो मे बी आज है, कल नहीं है, परसों वापस आएगा।
देखो Manish, I always feel, I see whenever I met you, I knew you are talented, I loved you.
या हाँ।
एक दिन हमने पूरा दिल्ली में भी स्पेंड किया, तभी मनीष की फी-, वो गर्लफ्रेंड थी संयुक्ता, और तो three of us went shopping.
यस यस हाँ गर्लफ्रेंड दी संयुक्ता and yes oh wow man, I know.
I remember that day very well. हम लोग कहाँ कहाँ गए थे वहाँ वो मॉल में।
आपने बच्चों के लिए कपड़े खरीदने थे उस टाइम पे एक ब्रांड था बहुत बड़ा, हमें तो पता भी नहीं था वो ब्रांड, तो मुझे पहली बार फराह ने ही वो ब्रांड बताया था।
हाँ हाँ,
दुकान बोल रही मैं तो तीन बार फंबल भी गया, अबे ये है ब्रांड का नाम, मैंने कहा सॉरी तेरे को नहीं पता, मैंने नहीं नहीं ऑशकोश एंड अबाइडो अबीडो अबीडो, हाँ ओबाइडो कुछ ऐसा था, तो मुझे पता भी नहीं था, तो मुझे पहली बार वो भी फराह ने ही बताया था ये ब्रांडेड चीज़ है।
ऑशकोश था, ऑशकोश नहीं, अबीडो, हाँ, ओबाइडो, ऐसा कुछ था, बच्चों के कपड़े। हाँ, but we spend, I didn't say कि मनीष, अ, यार कल तू क्या बनेगा, I will be happy only.
एब्सोल्युटली not. हम्म हाँ
So many times, uh, you have to be nice, not nice, I genuinely loved you, I liked you, I thought you were talented.
yes या Hmm
You can't be bad to people because they are no, you feel they are nobody.
हाँ
You know, कल वो देखो कल को कहाँ पहुँच जाते हैं। Then एक है ना सेइंग के be nice to people while going up, same people you will be meeting while you are coming down.
करेक्ट या Absolutely
तो I think that, uh, quality, uh, I want to preserve. I'd rather spend time with new people, with, uh, you know, even though I'm not working with them, uh, मेरा एक अलग ही ऑल्टरनेट, uh, ग्रुप है विद राजकुमार राव एंड पत्रा, उमा, सब।
या hmm हाँ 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 आई नो वो अपना ही चलता है आपका।
वो हम, हमका, हमने काम ही नहीं किया कभी साथ में, but we just met at a show और something and we just got together and we love each other and उसमें कोई वो नहीं है।
<clears throat> हाँ या very true. hmm
हाँ।
बट ये ये बात है, आई थिंक ये चीज़ आई थिंक अगर हम सीख लें, बिकॉज कहते हैं हर एक से कुछ सीखना चाहिए, ये बात सीखो रादर देन फालतू के एटीट्यूड और एयर रखना। आई थिंक <clears throat> हाँ <laughs>
अरे यार हमने कितने देखे हैं, हम लोग हमेशा देखते हैं और बोलते हैं कि कितने आए लेजेंड्स आके ग-, आके गए हैं, और मतलब सबको लगता है हमने सिनेमा इन्वेंट किया है।
करेक्ट हाँ हाँ ये तो है, लेकिन ये तो बातें हो ही रही हैं, लेकिन क्या होता है ना कि हमारी शुरुआत बड़ी डिफरेंट होती है।
हाँ
तो मेरे ख्याल फराह अगर मैं आपके बचपन की बात करूं, बचपन has been completely different.
हाँ, that is also true actually. My God Manish, तो या आई थिंक वो also helps in a way, क्योंकि मेरे डैड एक प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे।
हाँ करेक्ट।
अर्ली सिक्सटीज फिफ्टीज में ही was a B grade movies के स्टार थे वो।
हम्म
हाँ, तो Dara Singh and Kamran, they were the two big stars of B grade movies.
अच्छा ओके हाँ हाँ okay
No, they used to do that Sakhi Lutera और Rob-, Robin Hood and like that Tarzan in Bombay, that kind of what were called tacky movies, but they were great fun.
okay <clears throat> अच्छा ओ वाओ ओके हाँ okay that kind of या हाँ
And he was very successful in his, uh, अपने जो लीग में, अपने लीग में he was very successful.
हम्म अपनी जो फिल्में बना रहे हैं, करेक्ट।
फिर वो डायरेक्टर बने, वो प्रोड्यूसर बने।
हम्म
तो when I was छोटी, मतलब पाँच साल तक I saw that fame and that life.
हाँ।
I was very spoiled.
हाँ, हाँ।
मैं पहली इम्पाला गाड़ी मेरे डैड ने खरीदी इंडस्ट्री में।
अच्छा।
बोनी कपूर मुझे अभी भी रिमाइंड करते हैं कि हम सब आते थे इम्पाला गाड़ी देखने, कौन आया है, आर के स्टूडियो में कामरान आया है, you know.
हम्म। अरे वाह! हाँ।
And then after that he made a movie called ऐसा भी होता है, आयरॉनिकली, और वो फ्राइडे को रिलीज हुई और लिटरली संडे को वी हैड बिकम पुअर।
hmm. हम्म। <laughs> हाँ। क्या बात करो! अच्छा, सो मतलब <clears throat> हम्म।
एक तो होता है ओवरनाइट सक्सेस होता है ना, हमने ओवरनाइट फेलियर देखी है।
ओके।
तो फ्राइडे को रिलीज हुई, सैटरडे तक वो निकल गई थी एंड संडे दो डैडी ने जो भी कर्ज, पापा ने कर्ज लेकर वो, you know that time producers to put everything और सब डाल देते थे, सब डाल देते थे।
हम्म। हम्म। हम्म, हाँ। हाँ, सब मॉर्टगेज पे डाल दे, घर भी डाल दे, हाँ।
मम्मी की ज्वेलरी वो, because he was so sure this movie is going to do well, his first colour film it was.
हाँ। अच्छा।
And by Sunday we had become poor.
My God!
So and after that for 13 years my father didn't work.
13 years और
For 13 years till he died he had no work.
तो मतलब इतने कर्जा भी चढ़ गया और हम्म।
वो तो फिर तो वी हैड अ पूरा फ्लोर था हमारे, वो नेहरू नगर सोसाइटी में था, तो 3 फ्लैट्स थे।
हाँ। हाँ, फिर भी मतलब 3 फ्लैट हाँ।
हाँ, तो एक पूरे वैसे पूरा तोड़ के फिर स्लोली स्लोली एक गया, फिर दूसरा गया, फिर वी केम इन टू मतलब 4 बी एच के से हम 1 बी एच के में आ गए।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अ, फिर काफ़ी अभी I don't make it sound like a tragedy because my dad started drinking.
hmm. Okay.
फिर वो सुबह से ड्रिंकिंग चालू होती थी।
हम्म।
Then my when I was about some 5 years old till I was 13, we lived like that.
Hmm.
और literally Lit हाँ, and then at 13 my mom decided to leave, so she took Sajid and me and left overnight.
That's a long time. <clears throat> Hmm. Okay.
वो भी एक पिक्चर का सीन था।
हाँ।
रात को मुझे याद है हम जू जू बीच का वो जो जहाँ सोहो हाउस है वो है, वहाँ पर हम बस स्टॉप पे रात के कुछ 2 बजे खड़े हैं, मम्मी और 2 बच्चे।
हाँ, करेक्ट। अच्छा! ओ यार!
रिक्शा, रिक्शा लेकर we alone in the night we walked and we went to stay with her sister, मेरी जो डेजी आंटी है, डेजी ईरानी।
हम्म। हाँ। okay. hmm, hmm. हाँ, डेज़ी आंटी, जी।
Then we stayed there for 5 years in a store room.
hmm.
वहाँ उनके घर में नीचे एक छोटा स्टोर रूम था, लिटरली इससे छोटा होगा तेरे ऑफिस से।
हम्म। हाँ। अच्छा, ओके।
तो about five, four, five years we stayed there.
hmm. हम्म।
तो काफ़ी, so we I mean I have seen the flip side of Bollywood.
हम्म, या <clears throat> हाँ।
एक टाइम था जब हमारे घर में पार्टीज होती थी और you know Dharmendra would come, Jeet, Jeetu ji would come, Sanjeev Kumar I remember, मतलब पार्टीज हो रही है एंड बाय संडे मंडे तक कुत्ता भी, मतलब बोलते हैं ना कुत्ता भी नहीं आया, कुत्ता भी नहीं आया।
हाँ। हाँ। माय गॉड! मतलब एकदम से मतलब ज़ूम जैसा होता है ना?
मतलब I have seen that you know it's a success oriented industry यार, you know that, so you can't take your, तो वही है, but then you don't take your, because it's very difficult when you every and everyone will have a down period.
हाँ, ये तो है। वो कहते हैं ना चढ़ते सूरज को सलाम। hmm. या ऑब्वियसली हाँ।
Of course it's law of averages यार, सब कौन है जिसको ने फ्लॉप पिक्चरें नहीं दी है, बट वो सीख आई थिंक मेरे दिमाग में वो
हम्म। <clears throat> हम्म। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूँ टचवुड आज God is kind, God is really great, we have enough right now.
Yes, yes. I am very grateful, very very grateful.
Absolutely.
I think जितना मैंने ड्रीम किया था उससे हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा मुझे I have been blessed with that.
Hmm. But worst day में मैं कहता हूँ आपकी जेब में सबसे कम रुपए कितने रहे होंगे?
मेरे को तो होते ही नहीं थे। Manish, I tell you, when my dad died, the day he died, तो होता क्या था, पापा का कोई काम नहीं था तो घर चलाना होता था।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये अभी I was I think eighteen और नाइनटीन, और वो पाँच साल के बाद we came, Sajid and me was sent back, because वो स्टोर रूम भी जो था ना, वो मेरे मामा आ रहे थे कहीं ईरान से वापस, तो अब वो उनको देना था।
हम्म। hmm, hmm. हम्म। ओके।
तो mummy became a paying guest because she started working in वो सी रॉक होटल में, she was doing housekeeping.
okay. hmm. हम्म।
पहली बार ज़िंदगी में मम्मी काम पे निकली थी।
My God, okay.
तो Sajid and me was sent back, तो अर्निंग कुछ थी नहीं।
हम्म।
तो मेरा जो घर था, you won't believe, a very filmy scene, every day the building people would come to play ताश।
hmm. हम्म, हम्म।
उनको एक जगह चाहिए होती थी और सब जो बैठते थे छः सात आठ जन, सब पाँच पाँच रुपए की किटी डालते थे, वो हमको मिलती थी कि टू यूज़ दैट प्लेस।
हाँ। हम्म। हाँ। अच्छा। <clears throat> अच्छा।
तो अगर छः जन आए तो तीस रुपये, जितने ज़्यादा जन आए उतने ज़्यादा। उससे हमारा नेक्स्ट डे का दूध का एक पैकेट, जो भी है, थोड़ा सा दाल वाल, इट अ डेली थिंग। हाँ, अगर कोई नहीं आया, मिस हो गया, तो next day there is no ration, it is a daily thing.
My God.
तो the day my dad died in the morning, there was only thirty rupees in his pocket.
My God.
Thirty, because last में ताश खेली थी उन्होंने, तो वो तीस रुपये सुबह पापा की जेब में थे। वो उससे उनकी दारू भी आती थी
हम्म।
जो, तो दैट वाज आई थिंक।
हम्म। <clears throat>
और उसके बाद आई थिंक साजिद ने बिग बॉस में शायद बोला ही है ये, I had, we had to go and collect money to give him a funeral because we had thirty rupees.
हम्म। My God.
और उस दिन का आयरनी सुनो, ताश वाले लोग जो आए, they couldn't play there, they went up on the terrace and played cards के आए।
हम्म। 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 ओह! अच्छा। हम्म, यार मतलब ये तो बिल्कुल ही फ़िल्मी सीन हम या
हाँ, फिल्मी फिल्मी फिल्मी, इट वाज फिल्मी। मैं देखती हूँ ना फिल्मों में ऐसे ये लिख नहीं सकते। मेरा एक ग्रामोफोन होता था, you know, and I every day I was so spoiled, every day I would go and buy a record, L वो ई पी, एल पी, हाँ, तो ट्विस्ट करके एक लिंकिंग रोड पे एक दुकान थी, where to get, and every day I would go in the car as a child and pick up the latest LP, bring it home and dance on the table.
हाँ। अच्छा। या एलपी एलपी बोलते हैं या। हाँ। वाओ! आह!
मतलब मेरे डांसिंग का शौक तब से था।
हम्म।
तो वो स्लोली स्लोली ग्रामोफोन भी बिक गया, फिर वो एल पीज भी चली गई, फिर वो मतलब कुछ हमारे घर में लिटरली कुछ नहीं था। हम घर का दरवाज़ा खुला रख के सोते थे रात को, क्योंकि कोई आएगा तो कुछ देकर ही जाएगा, कुछ लेके कोई जा नहीं सकता है।
हम्म।
और वो लॉक भी टूट गया था, लॉ वो कुंडी रिपेयर करने की के पैसे नहीं थे, तो वो नो माजी का एक मसाला कूटने का पत्थर होता था, वो रात को she used to just keep the पत्थर there, so you could just push the door open.
<laughs> माय गॉड! हाँ। दरवाजे के ओह यार!
My God.
and come in. But those were the days where you didn't need to lock your house and sleep.
हाँ, ये तो है। <clears throat> बट आई थिंक Farah आपको ऐसे टाइम में मुझे लगता है फिर भी आपका ह्यूमर जो है वो कहीं ना कहीं रहा होगा।
I think uh, वो टाइम थोड़ा हाँ था मुश्किल, but after that in to within a week और two weeks we were also started black humour भी है हम लोग का बहुत।
हाँ, हाँ। हाँ।
We started making fun of the people who came to the funeral कि ये देख आंटी कितनी फेक थी, वो एक्चुअली सोच रही थी आज मैं ताश कहाँ खेलूंगी, कामरा साहब मर गए, अभी मैं क्या करूँ।
<laughs> ओके। हाँ। <laughs> हाँ।
तो वो humour I think is very important to get you through bad times, क्योंकि अदरवाइज हाँ you can go into depression.
हाँ। या absolutely.
I could have, we could have gone into drugs, we could have gone into, हाँ करेक्ट, क्योंकि वो और वो ह्यूमर ना मेरे डैड का भी चलता रहता था।
hmm. गलत कामों में पड़ सकते थे। हम्म। हम्म।
मतलब वो इवन दो वो imagine a person who used to roam in a Impala, he could not stand on a bus stop कि मैं बस से काम मांगने जाऊंगा.
हाँ।
His ego would not let him do that.
हाँ। Correct.
So he stayed at home.
Hmm.
You know, that is why अभी ये हाँ डिफिकल्ट है, तो अब मैं देखती हूँ, मैं बोलती हूँ अरे इससे बुरा क्या हो सकता है।
नहीं, बहुत डिफिकल्ट है आप जो स्टारडम बता रहे हो। हाँ।
तो जो भी अभी मिल रहा है, जो भी है, you know, sometimes I come home in the night and I see my house and I can't believe it's my house.
हाँ। I know. खैर I think लोगों को पता ही है, बट फिर भी बता दूं, I think Farah has a beautiful house.
You know? Hmm.
I think मैंने ऑनेस्टली
I think मेरे को लगता है that God has blessed me for all those Chhotu store rooms and the Chhotu one भी, मतलब जब हम जमीन पे सोए हैं और वो, तो God has given me double triple of
<clears throat> या हाँ एब्सोल्युटली जितना जितना ये अपना स्टोर रूम बता रही हैं जहाँ पे ये सोती थी, with all due respect I think आपकी जो हेल्प्स हैं उनका भी आज उससे बड़ा रूम है जहाँ पे वो है ना।
नहीं, उनका तो डेफिनेटली बड़ा है हमसे।
तो फराह ह्यूमर जो है वो आई थिंक कहीं ना कहीं हमें बचा के निकलता है और वो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल आप हो सामने।
अरे वो humour only will, I mean if you don't have a sense of humour, what is life यार।
या या एब्सोल्युटली एंड आई फील बहुत से लोग जो इतने सेंसिटिव हो रहे हैं सेंस ऑफ ह्यूमर पे, प्लीज थोड़ा रिलैक्स रहो यार।
या अरे सबको विक्टिम कॉम्प्लेक्स हो गया है यार, सब विक्टिम घूम रहे हैं,
हाँ, लेकिन आई थिंक ये ये चीज़ खत्म हो जाए तो आई थिंक बहुत बड़ा सुख है।
ये नहीं खत्म होती। सोशल मीडिया आ गया है ना सब।
नहीं होती ना? अच्छा, आप आपको भी ट्रोलिंग मिलती है बहुत, है ना? How do you treat the trollers?
आई देखो मैं ना अब ट्विटर पे मैं भाई कई सालों से नहीं गई हूँ, तो मेरे को पता ही नहीं है वहाँ क्या हो रहा है, वो मैं जाती ही नहीं हूँ वहाँ पर।
हम्म। हाँ। हम्म।
अ, अभी इंस्टाग्राम पे जब कॉकरोचेज आ जाते हैं तो मैं अपने कमेंट्स डिसेबल कर देती हूँ और फिर आप करते रहो ट्रोलिंग, मेरे को पता ही नहीं है, मैं खुश हूँ, मैं शो पे जाती हूँ, मेरे को पैसे भी मिलते हैं, हाँ मुझे जो बोलना है मैं बोलूँगी।
हम्म। हाँ। हाँ। जो करना है करो। हाँ। <laughs> हाँ। हाँ।
I because I can't be so politically correct के हाँ।
हम्म, नहीं ऑब्वियसली आई थिंक, बट पता है क्या हो गया आज की डेट में ना, मुझे लगता है कि हम एज एन ऑडियंस पहले ना ऑडियंस एंजॉय करने बैठती थी, आज ऑडियंस ऐसे अभी तू बोल।
हाँ, अब जब बट सेम पिक्चर पिक्चरों का भी critics are just sitting to इसकी मारो उसकी मारो ये, अरे you are going for an experience, enjoy it ना।
हाँ। आई थिंक मैं हूँ ना में भी जो आपके जोक्स थे शायद आज के टाइम में उसमें इतने कट्स लगने लग जाते कहीं ना कहीं।
हर चीज में नहीं नहीं वो तो अच्छा तीस मार खान तो ऑन अनदर लेवल।
हाँ। <laughs> I know.
हाँ तो अभी को हमको सेल्फ सेंसरशिप ही करके लिखना पड़ता है, but they are just waiting वेटिंग कि कुछ हुआ नहीं और ट्रोलिंग शुरू करो, करो ट्रोल ट्रोल ट्रोल, अरे कुछ आगे का कट हो गया है, but but it's okay now, you it's water of क्या बोलते हैं, किसके बैक से वाटर डक्स बैक।
हाँ। या ये तो है, ये है। hmm. हाँ, निकलते जाओ, हाँ। <laughs> वो वही वाला हाल है।
हाँ, अभी अपना कवच पहन लो और for your own health, and if you go and you go on reading, you it's very bad for mental health.
बस और नहीं नहीं, वो तो read and if you read it and अगर उसको बहुत सीरियसली लोगे तो आप गए।
Mental मुझे यही लगता है, I don't give myself that much self importance also. मुझे लगता है आज की ट्रोलिंग अभी हुई है, शाम तक कोई और ट्रोल हो जाएगा और कल सुबह तक तो ये कौन रिमेम्बर करता है।
हाँ। हाँ, कोई और ही अलग ही ट्रेंड कर रहा होगा, आप भूल गए होंगे।
मैं हर बार जब बिग बॉस पे जाती हूँ, भले मैं किसका साथ दूँ या किसको, मेरी ट्रोलिंग होनी ही होनी है।
हम्म। बट बिग बॉस में जो आपने चार चाँद लगाए, वैसे मैं सबको बता दूँ, बिग बॉस की जो टीआरपी आती है, लेट्स से मान लो पाँच की आती है, तो उसमें से चार ये लेके आती है, एक बाकी जो जनता देख रही है, बिकॉज ये शूटिंग कर रही हो कहीं भी हो, बिग बॉस नहीं मिस करती as a viewer.
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। As a viewer
और अब जब ये एज अ होस्ट जाती हैं तो कोई भी बिग बॉस मिस कर नहीं सकता, बिकॉज फर्रुख क्या धमाका मचाते हो आप अंदर यार।
नहीं, क्योंकि मैं देखती हूँ ना पूरा, so I am see it's very difficult. ये साल तो मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट था ये साल स्पेशली, क्योंकि I was, when you have a family member in, it's horrendous.
It is I know या
I can understand how सबके फैमिली मेंबर को कितना लगता होगा, you become very sensitive.
या
तो एंड ऑल्सो थोड़ा बायस आ ही जाता है।
हाँ, थोड़ा सा आता है।
तो जब मैं साजिद जब तक घर में था, I I went as a family member and I was के मैं अब फैमिली मेंबर हूँ, I can not bring my personal opinions, तो वो मैंने अलग रखे।
हाँ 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 हम्म।
बट अब मैं साजिद निकल गया है थैंकफुली।
<laughs> अब आप जाके जो
अब मैं अब I am going as a host and a viewer, so I will say what I feel.
हाँ या <clears throat>
और बहुत टाइम समटाइम चैनल आपको गाइड करता है, ऐसे बोलो ऐसे, बट मैं सुनती नहीं हूँ।
हाँ हम्म।
आई थिंक सलमान भी काफ़ी टाइम सुनता नहीं है, क्योंकि मेरा भी पर्सनल ओपिनियन है, मैं व्यूअर हूँ और मैं बहुत, और मैं एक लॉयल व्यूअर हूँ सोलह सीजन से, तो तो मेरे को फटाक से पता लगता है इसने अच्छा इसने उसको देखकर कॉपी कर रहा है, अच्छा ये वो, you know, and sometimes you feel, but I understand, I try to be little नरम, बट कभी कभी निकल जाता है वो गुस्सा, सो मुझे माफ़ कर दो।
वो अपना अपना गेम है। हाँ करेक्ट हम्म और आप फॉलो करते हो। हाँ हाँ, ये तो है। हाँ। hmm. हाँ। पर तो अब मेरे ख्याल आप चाहती हैं कि और भी कोई <laughs>
नहीं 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 मनीष प्लीज, अगर तू मेरा दोस्त है मेरी, मतलब आई प्रे एवरी मॉर्निंग, अब मेरे घर से एज अ कंटेस्टेंट कोई नहीं जाए बिग बॉस में, मम्मी ना चली जाए।
हाँ।
हाँ, मम्मी तो जीत के भी आ सकती है, पर मम्मी फेसबुक तक पहुंच चुकी है।
<laughs> मम्मी फेसबुक तक तो पहुँच ही चुकी हैं, अब कहीं वो कहें मेरे को बिग बॉस में जाना है।
क्योंकि I really I sometimes I feel, जब मैं होस्टिंग भी करती हूँ, मेरे बैक ऑफ द माइंड हमेशा रहता है कि यार इनके पेरेंट्स कैसे फील करते होंगे, इनके रहता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
But as a host you have to be, that is your job.
obviously हाँ।
जब सलमान भी बोलता है उन पे, सलमान का तो उनको सलमान खान मेरा ऐसे बोल रहा है, तो उनके फैमिली पे पड़ता, but that is our job, we have to show them where you are going wrong and where you are not.
हाँ। हाँ। हाँ।
But when you have a person in the house, आपकी टेंशन अलग ही होती है you know आपको लगता है यार इसको ना बोले कुछ यार प्लीज़ यार वो प्यार आ ही जाता है ऑब्वियसली
हाँ। एब्सोल्युटली हाँ। ये बातें तो डेफिनेटली हैं लेकिन अगर मैं अब हाँ या hmm
या हाँ। Having said that, I want to clarify that not once have me or my mother called either the channel or Salman to say यार साजिद का ख्याल रखना बिल्कुल भी नहीं।
hmm. नहीं ये बात मैं भी ऑन रिकॉर्ड बोलना चाहता हूँ मैं खुद बिग बॉस में जा रहा था and I called up Farru मैंने कहा फर्रू कुछ कहना है? कहती नहीं मनीष कुछ नहीं कहना है तेरा जो मन है uh, तू साजिद सर बोल सा, जो भी तू बुलाता है।
हाँ।
I remember this word तो मैंने कहा नहीं मैं उनको साजिद सर ही बुलाता कहती तुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है जस्ट ध्यान रख कि वो खुश है ना वहाँ पे। मैंने कहा हाँ बिल्कुल आप टेंशन मत बट कुछ करना है या कुछ बोलना है आपने एक बार भी नहीं मुझे बोला था।
नहीं मैं कभी नहीं किसी को नहीं उल्टा मैंने सलमान के मैनेजर को जॉर्डी को फ़ोन करके बोला क्योंकि साजिद जा रहा था और उसको लगे कि मैंने I said Jordy I don't to call क्योंकि जब भी कोई सेलिब्रिटी जाता है they call and put pressure I said उल्टा मम्मी और मेरे दोनों बोल रहे हैं कि सलमान को जैसे उसको ट्रीट करना है उसकी बैंड बजानी है उसकी बैंड बजा दो जस्ट वो प्लीज़ बायस वो हमारे प्रेशर में आकर बिल्कुल मत करो।
वेरी ट्रू हाँ। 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 हम्म। हम्म। हाँ। बट वो बायस दिखा भी नहीं मेरे ख्याल।
नहीं but but obviously people said वो दामाद है एंड ऑल बट वो बिहेवियर उसका ऐसा था कि उसकी क्या बैंड बजाए कोई।
हाँ। नहीं वो हाँ। हम्म। नहीं वो बात तो है।
जब हाँ।
लाइक like, मेरी सिस्टर वो बहुत देखती है Bigg Boss and she didn't know Sajid sir as as a person तो उसने भी मुझे बोला कहती यार बड़ा मस्त आदमी है यार।
okay हाँ।
मैंने कहा नहीं भैया है ठीक है चलो टाइम जब ऊपर नीचे होता है।
And Sajid has a set of very staunch friends मतलब they are ready to die for him वो उसकी दोस्ती वो तो दिखाई दी घर में वो तो बाहर तो उसके मतलब कट्टर दोस्त है जो वो you know who have seen him through these four years you know
hmm. हाँ। <laughs> हाँ वो तो है। हाँ। हाँ ये है। बट अगर मैं दोस्ती की वैसे बात करूं फर्रू के भी बहुत अच्छे दोस्त हैं और उनमें एक बहुत अच्छे दोस्त है करण जौहर।
hmm ओ मेरा ओ आई लव करण Karu we love
मतलब आप लोगों के reels amazing and Farah और मैं जब uh, करण की पार्टी में फाइनली गए थे uh, हमने एक वीडियो भी डाला था वो मैं एक बार फिर आपके लिए प्ले करता हूँ ये देख लेना।
हम्म। हाँ।
एंड जो मस्ती हम लोगों ने करी थी। बट फराह मैंने एक चीज़ देखी है ये मैं सबको uh, आप खुद ही बताएं करण जौहर की पार्टी में जब भी farah khan जाती हैं वो कभी भी पहले नहीं निकलती यानी जब एग्जिट करना होता है she is the last one to exit.
हाँ। अरे ये Last हाँ ये मैंने बहुत सीखा है पहले पहले मैं पहले एग्जिट करती थी और मुझे बाद में पता लगा कि जो पहले जाता है फिर बाकी लोग उसकी बिचिंग करते हैं।
वाई? हाँ। हाँ। <laughs>
तो फिर मैंने बोला कि मैं एक बार एक्चुअली निकल गई थी हम आउटडोर पे थे और फिर मैं क्रीप करके पीछे बालकनी से आकर but unfortunately they were not bitching about me.
हाँ। हाँ। <laughs> ओ क्या यार।
तो मैंने करण को बोला मैं पहले नहीं निकलूंगी जैसे मैं दरवाजे तक पहुंची तेरी चालू हो जाएगी what was she wearing बट अब तो वो रुकता भी नहीं है, वो पहले ही मुझे।
<laughs> I think वो वो मुंह पे ही बोलते हैं।
But Karan is too funny, his sense of humour is outstanding और वो खुद पे भी अपने जोक्स, तो that is the best part, because you have to, I have learn from him, उसकी जितनी ट्रोलिंग होती है and the way he handles it is just amazing.
He is कमाल। मतलब वही है ना, उनको आप कुछ भी जोक कर low यार। हाँ। हाँ।
It's amazing.
Very true,
It's not, it's very difficult यार. He's a very very successful person in the industry to take that kind of trolling every day and to just ignore it.
very difficult. हाँ। या
और अभी तो पता नहीं, मुझे लगता है वो एंजॉय भी करता है कभी कभी।
हम्म, मतलब उनको तो मजा आने लगता है, बल्कि थोड़े दिन नहीं होता तो शायद वो बोर रहते हैं, हम्म, किसी ने कुछ बोला ही नहीं, मैं नहीं बात कर रहा।
हाँ हाँ, तो उसको लगता है मैं ट्रेंड नहीं कर रहा। हाँ, but he is very funny because मेरे को वो ऐसे ऐसे मैसेजेस भेजता है ना।
<laughs> हाँ।
तो एक दिन मैं कोई माउंट मैरी गई थी, तो मैंने ऐसे कुछ ऐसा घर का गंदा फ्रॉक ऐसे कुछ पहन के वहाँ गई थी।
हाँ। हाँ।
वहाँ पता नहीं पापराजी क्यों थी और उन्होंने मेरी फ़ोटो खींची।
<laughs>
मैंने गाड़ी में भी नहीं बैठी थी कि करण ने मेरे को वो फ़ोटो भेजी और उसका कैप्शन था praying for a new outfit.
हाँ। हाँ।
<laughs> I have started laughing. I was like,
<laughs> ये तो है, मतलब करण सर के आगे मैं अभी झलक कर रहा था और एवरी टाइम मतलब माधुरी मैम वुड वेट, मैं कपड़े पहन के आता था, कहती है wow I just want to see Karan क्या बोलेगा तुम्हारे कपड़ों के बारे।
हाँ हाँ हाँ, करण यार, हाँ ऑफ कोर्स। और करण के कपड़ों के बारे में वो सिर्फ मैं ही बोल सकती हूँ।
<laughs> ये तो है।
हाँ हम्म,
आई थिंक जो एक्चुअली उनके कपड़ों पे जो बेस्ट कमेंट मार सकती हैं वो है फराह।
हाँ वो है।
लेकिन फराह, अगर मैं कहूँ इंडस्ट्री में आपके, अ, इतने सारे दोस्त हैं, उनमें से दो दोस्त अगर मैं आपको बोलूं जिन पे यू जस्ट की I know यार तीन बजे भी कॉल करूं द फ्रेंड इज देयर।
देखो 3 बजे रात को मैं कॉल करूंगी तो एक ही आदमी उठाएगा, वो है शाहरुख, क्योंकि वो उठता ही है रात के 12 बजे।
हाँ। हाँ, ये तो है।
<laughs> दिन में कॉल करो तो कोई फायदा नहीं है, उठाएगा नहीं।
<laughs> ये नहीं, हाँ, हाँ, हाँ,
But Karan, I can call him any time and within 5 minutes he'll have sorted my problem out.
हाँ,
Whatever you say, I mean, we have a banter and all that, but हमारी दोस्ती बहुत पुरानी है।
हाँ, हाँ, वो अलग है मेरिट।
मैं उसको इतना मिलती भी नहीं हूँ क्योंकि मैं रोज़ पार्टी करने जा भी नहीं सकती हूँ, तो वो मुझे बुलाता भी नहीं है।
हम्म, हाँ,
हाँ, बहुत टाइम। और अभी मैंने उसको फ़ोन किया क्योंकि अभी मैं दुबई गई थी तो मैंने कुछ अच्छे कपड़े सॉर्ट ऑफ पहने थे।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो बहुत I said you know I I have to only wear bad clothes to get your attention, क्यों अच्छे कपड़ों पे तो तूने कमेंट किया ही नहीं मुझे।
हाँ, otherwise you don't look it.
हाँ, तो he said yeah you looking very nice nowadays, I don't know what to say. <laughs>
ये भी है। लेकिन जो अब आपके जो थ्री एम बेस्ट फ्रेंड है शाहरुख सर, जब भी आप और शाहरुख सर आते हो तो कमाल का मैजिक क्रिएट होता है, चाहे वो सिर्फ एक गाने की choreography हो, चाहे हम फिल्मों की बात करें। तो अब ये मैजिक लोग मिस कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं लोग।
I जो देखो जब this we have I have left it to God, जब टाइम राइट होगा।
हाँ,
शाहरुख भी तो अभी देख पट, I mean I am so happy, मतलब I think the whole country, the whole world is happy.
I am so happy, yes. But you know ये प्यार दिखा है, ये फैंस का, ये लोगों का प्यार दिखा है।
ये प्यार है, ये प्यार है, प्यार है।
मैं कहता हूँ फिल्म की स्टोरी की तो लोगों ने बात, मतलब
चलो वो जो भी स्टोरी वो लो, अभी wanted to see Shahrukh back on screen.
but honestly लोगों को फिल्म भी अच्छी लगी है। एक तो होता है ना क्रैप फिल्म थी, फिल्म अच्छी है, एक्शन अच्छा है, बट लोग कहते हैं हमें कुछ नहीं पता भाई, हम शाहरुख खान को देखने जा रहे हैं।
नहीं नहीं, film was a great time pass. हाँ हाँ, एंड then उस पे सोने पे सुहागा जब सलमान आता है साथ में, then it's like oh my यार it's fab.
और मतलब धमाका, What a scene that is. मतलब वो वो कमाल मैजिक क्रिएट हुआ।
मतलब I got to see three hot man in the movie Shahrukh Salman and John.
या आह
हाँ दीपिका तो बाद में मैंने वो देख मतलब ओके दीपिका तो मेरी बेबी है बट I said मेरा लाइफ बन गई यार तीन हॉट मैन दिख गए मुझे।
<laughs> हाँ। हाँ, बट आपने जब दीपिका को लॉन्च किया था, मतलब आपने जो रोल दिया, did you ever feel that time कि दीपिका will be Deepika?
हाँ। No no I knew there a star quality ना बट एक सब अपनी किस्मत लेकर आते हैं और uh, सब I knew she'll she'll do very well and she'll be a great heroine but ये उसकी जो वो अब जो ये मुकाम पे पहुंची है that is her hard work and her her जज्बा because after after Om Shanti Om दो तीन साल वो थोड़ी भटक गई थी।
नहीं, मतलब हाँ। हाँ, ये तो है, ये तो है। हाँ। hmm. हाँ, Absolutely हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
वो she was also doing ऐसे कुछ भी हाँ कुछ भी कर रही थी कुछ भी वो मैजिक जो ओम शांति ओम में था वो दिखाई नहीं दे रहा था but then she got back and then she came back with a vengeance you know whether it was Cocktail और रामलीला और चेन्नई एक्सप्रेस और इवन हैप्पी न्यू ईयर वो पूरी अलग दीपिका थी वो and that is all her to her credit
हाँ, सब ट्राई भी करते हैं ना कि देखते हैं क्या है, क्या नहीं। हाँ, हाँ। हम्म। hmm. hmm. हाँ। यार वैसे एक और चीज़ है, फराह मैम को ना पंगे लेने का बड़े शौक है।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
मैं बता रहा हूँ क्योंकि कौन है जो फालतू के फालतू के पंगे लेगा कि पूरा गाना मैं एक टेक में शूट करूंगी।
वेरी पीस लविंग
चले जैसे हवाएं सब एक शॉट में चल रहा है वो, इधर एकदम से जायद आ रहे हैं एकदम से।
अरे वो तो हाँ एक एक शॉट में। ना काम में पंगा लेना चाहिए यार। मेरे को अभी मैं ना थोड़ी एकदम पीस लविंग हो गई हूँ मेरे को बिल्कुल स्ट्रेस पसंद नहीं है।
हाँ, मतलब इजी।
इजी और मेरे लाइफ में बहुत स्ट्रेस हुआ है बहुत सालों से।
<laughs> हाँ, तो अब
अब अब अब थोड़ी देर मैंने बच्चों को बोला थोड़ा तुम लोग टीनेजर्स बन गए हो थोड़ा एक दो साल के बाद स्ट्रेस देना मेरे को प्लीज़।
बट आप ट्रेन्ड choreographer नहीं हैं, पर आप ट्रेन्ड डांसर नहीं है, फिर भी आपने ट्रेन के ऊपर गाना <laughs> क्या <laughs> बट वही ट्रेनिंग हुई थी, लेकिन आपने मलाइका को भी तब डांस कराया जब मलाइका को डांस एक्चुअली नहीं आता था।
बिल्कुल भी नहीं मैं ट्रेन डांसर ही नहीं हूँ। फिर भी ट्रेन वाह मुझे पता था ये गंदा जोक तू मारने वाला है। मेरी मेरी ट्रेनिंग वही ट्रेन पे हुई है। यार मलाइका को आता she was okay वो भी हाँ ओके थी वो बैले डांसर थी शायद वो बट वो तो मजबूरी का नाम you know what it is.
आता था बट या हाँ। हाँ <laughs> मजबूरी का नाम। <clears throat> तो क्या कह रहे थे हम?
हाँ।
<laughs> हाँ।
मतलब what we say that what is the mother of invention necessity is the mother necessity थी।
कि हाँ, necessity तो हाँ।
ए तीन दिन पहले तक हमारे पास कोई लड़की नहीं थी जो ट्रेन पे चढ़े तो मुझे मिक्की कॉन्ट्रैक्टर ने कहा कि मलाइका अच्छा डांस करती है।
हाँ, हाँ।
I knew Malaika because वो अरबाज की गर्लफ्रेंड थी एंड she had मिले थे।
हाँ। हाँ, हाँ। हम्म।
तो ऐसे मलाइका वो कैसे डांस करेगी वो तो मॉडल है and she is very western.
<laughs> हाँ।
He said नहीं नहीं एंड लिटरली वो एक दिन में ऊटी आई दो दिन रिहर्सल किया और तीसरे दिन उसको ट्रेन पे चढ़ा दिया हमने बस।
बस, और उसके बाद जो वो ट्रेन पे चढ़ी,
और उसकी लाइफ देखो ये किस्मत है ना Manish what do you say कितने हीरोइंस को हमने कांटेक्ट किया था वो गाने के लिए।
ये तो है। हाँ, बट I think वो होता है कि अ, मैं ये बिलीव करता हूँ ऊपर वाला एक इंसान चुनता है जो दूसरों को भी साथ साथ बनाता है।
हाँ।
I think आपने बहुत से लोगों को ऐसे ब्रेक दिए, आप सोचते नहीं हो, ये बहुत, मैं बता रहा हूँ भाई, कमाल लेवल ग्राउंडेड चलती हैं ये।
हाँ मनीष को हाँ मैं
अ, उन लोगों को आप ब्रेक देते जाते हो एंड वो भी आगे बड़े बनते जाते हैं।
But I see something in them, that is why I do.
हाँ। अब देखो मेरे में भी कुछ तो देखा ही ना, जो वो दिल्ली वाले लड़के को ले गई शॉपिंग करने,
देखा, बट ये Manish was so good, you was so good on that red carpet.
क्या मजे किए थे।
I was like ये कौन है, इतना अच्छा है यार, he so easy and he so funny and
हाँ, but पता है तब भी मैं आपको बताऊं अपनी भी फाइट रेड कार्पेट पे क्या होता था, अभी मैं नया नया था तो कई एक्टर्स होते थे जो मेरे पास बात करने नहीं आना चाहते थे कि who is he, no I don't want, but I have never seen you doing that.
हाँ हाँ, because no normally the host do that, who she, we don't want to talk to her.
हाँ, लेकिन अगर मैं, अ, फर्रू की बात करूं, अ, सात Filmfare awards as a best choreographer, और आपसे ज़्यादा अगर किसी ने जीते हैं तो Saroj ji, Saroj ji सरोज जी यार।
Yes, Saroj ji, Saroj ji is a legend है, हाँ प्लीज
बट इतने अवार्ड अगर आपने जीते हैं तो उसका क्रेडिट किसको देते हो आप?
खुद को
<laughs> I, I knew it. Yeah.
और किसको नहीं, but I I think along with me I will definitely give credit to Geeta and all the मेरे जो असिस्टेंट्स रहते थे उस टाइम पर, पप्पू था, जहीर करके, गीता, फिरोज, और I think I was the first choreographer, मैं बोस्ट नहीं कर रही हूँ, जिसने पहली बार हर स्पीच में अपने असिस्टेंट्स को थैंक यू बोला, उनका नाम लेकर, यू नो, बिकॉज पीछे के लोग, they are the ones who are with me throughout.
बेदा, हाँ, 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 हम्म, हाँ, हम्म, हाँ, हम्म, हम्म, नहीं और, और आप ही पहले डायरेक्टर हो जिन्होंने अपनी फिल्म के एंड क्रेडिट्स में सबको आप लेके आए।
हाँ हाँ, क्योंकि मैं अरे मैं टेक्नीशियन हूँ यार, तो मुझे पता है वो।
यार वो कमाल था यार, बट दैट वाज सो, उसके बाद काफी डायरेक्टर्स ने वो किया, they started thanking their teams.
हाँ team, but आई वाज लाइक कि वो ना मैंने बॉम्बे ड्रीम्स किया था ब्रॉडवे पे और लंदन में, तो वो एंड में सब कर्टन कॉल के लिए आते हैं ना, तो वहाँ से मैंने पिकअप किया कि चलो एक्टर्स तो आते ही हैं, क्यों ना लोग देखें मेरा कैमरामैन कौन है।
हाँ, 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 हाँ,
उसके बाद हाँ, उसके बाद तो अभी now it become a three day shoot.
अरे अकाउंटेंट भी नाश्ता आ रहा है और सब है। या वाओ।
अभी सबको आना है, केटरर को भी आना है, बिल बोर्ड वाले को भी आना है, सबको आना है।
<laughs> बट वो है, आई थिंक आपने एक वो जो किया और जो आपने गाना बनाया ओम शांति ओम, जिसमें इतने एक्टर्स,
हाँ, अरे कितने तो हमने बुलाए थे, नहीं आए यार, बहुत लोग नहीं आए, अमित जी नहीं आए, Amit ji didn't come, Amit ji, Aishwarya, she was getting married, Abhishek and were getting married during that week और whatever, they didn't come.
अरे क्या बात करें, देयर लॉस। हाँ, वैसे अमित जी भी आ जाते हैं sir. हाँ, अच्छा, हाँ, so they couldn't come.
Aamir was the funniest, उसने मुझे इतना लटकाया और उसने मुझे फिर एंड में ये रीज़न दिया कि मैं तारे ज़मीन पर एडिट कर रहा हूँ।
हाँ। <laughs> हाँ।
आई सेड आमिर आ जा यार, दो घंटे में तेरा लिटरली तू आएगा ना, मैं दो घंटे में तेरे को छोड़ दूंगी।
हाँ।
Then he called, he said Farah ना मेरी एडिटिंग चालू है, अगर मैं ये दो एडिटिंग छोड़ के दो घंटा आऊँ ये शूट पे ना, तो मेरी पिक्चर छः महीने डिले हो जाएगी।
<laughs> हाँ।
तो मैंने बोला तू प्लीज़ मत आ यार। बा-, बाद में मैंने उसको पूछा ये क्या बकवास रीजन था, इसे नहीं मुझे आना नहीं था उस टाइम।
<laughs> अच्छा, तो उन्होंने कहा ये, ये वैसे अच्छा रीजन था, बट आई थिंक वो जो आपने legendary चीजें क्रिएट करी ना, I call it legendary because
अच्छा तो वो correct, but that has been created by Manmohan Desai. I to give credit, I took inspiration from that.
हाँ, मतलब हाँ, you took inspiration but at least आपने उसको इतने अच्छे से या और बड़ा कर दिया, you know inspiration definitely, because उनका वो गाना जॉन जानी जनार्दन है ना, हाँ एकदम से आ रहे हैं, धर्मेंद्र जी भी आ गए, सब आ गए थे।
हाँ, और बड़ा कर दिया हम लोग ने। हाँ, of course, I, as children we used to love के अरे राजेश खन्ना भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, राज कपूर भी आ रहा है। हाँ,
बट यार वो चीज़ें एक्चुअली थी। लेकिन, अ, ये बात एक मैं आपसे जानना चाह रहा था बिकॉज़ बहुत से लोग हैं जो फराह की मिमिक्री करते हैं, तो जनरली बहुत अच्छा I think she is, मतलब वो अगर फोन पे सुनो तो लगता है आप ही बात कर रहे हो, लेकिन बहुत सारे लोग
हम्म जेमी हाँ जेमी तो mind blowing she is mind blowing Jamie is mind blowing Jamie मेरा बैंक के पैसे ट्रांसफ़र भी करा सकती है। हाँ।
<laughs> अरे मेरा ओटीपी दे रहा, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जब आपकी मिमिक्री करते हैं बोलते हैं अरे क्या कर रहे हो, ऐसा कर रहे हो, और रोहित शेट्टी सर की भी करते हैं तो ऐसा ही करके बात करते हैं।
अ, हाँ। हाँ।
तो आप रोहित शेट्टी सर को कॉपी करते हैं या रोहित शेट्टी सर आपको कॉपी करते हैं?
देखो मैं रोहित से बड़ी हूँ उम्र में तो ऑब्वियसली मैं पहले आई हूँ।
हाँ हाँ हाँ, तो रोहित सर थोड़ा, हाँ, तो वो आपको थोड़ा थोड़ा बात करते हैं।
हाँ। नहीं नहीं we are both हम दोनों both of us are macho man actually
<laughs> क्या बात है, दोनों एक फिल्म में है तो क्या एक्शन फिल्म होगी यार, वो धमाकेदार होने वाली है।
हाँ। सोचो।
बट फराह, दिल से थैंक यू सो मच आने के लिए।
अरे हाँ।
लेकिन जाने से पहले यार, यार एक बात बताएं, आप जब फिल्में बनाते हो तो उसके अंदर ड्रामा, मसाला, एंटरटेनमेंट सब होता है, लेकिन रोमांस भी बहुत अच्छा होता है, you know, मतलब वो जो होता है ना, मतलब वो जो इतना प्यार आ जाता है ना, तो फराह को हमेशा लोगों ने एकदम बिंदा यूं करके इधर उधर सब मस्ती में देखा है, एकदम नॉर्मल।
हाँ रोमांस तो रोमांस तो ना शाहरुख है और रोमांस ना हो ऐसे कैसे हो सकता है? सच्ची।
आप रोमांटिक होते हो भी?
नहीं।
नहीं होते ना? तो आज हम फराह को रोमांटिक देखना क्या अच्छा, और आप डायरेक्ट इतना अच्छा करते हो?
मेरे को क्रिंजी लगता है थोड़ा। नहीं डायरेक्ट तो शाहरुख तो रोमांस करेगा ही ना।
हाँ, तो मतलब शाहरुख सर डायरेक्ट इतना कर, अच्छा करते हैं, लेकिन
हाँ। डायरेक्ट अच्छा लगता है पर खुद को करने को मेरे को क्रिंजी लगता है थोड़ा।
लेकिन कभी आप रोमांटिक नहीं हुए?
हुई होंगी कभी पहले बच्चा जवानी में।
हाँ वैसे कभी
हम्म अब तो मैं बच्चों के साथ मेरे डॉगी के साथ रोमांटिक होती हूँ। हाँ।
लेकिन अगर एक डायलॉग में बोलूं आपको रोमांटिक अंदाज में बोलने के लिए, वैसे डिफिकल्ट होगा बिकॉज सामने मैं बैठा हूं, पर फिर भी ट्राई।
हम्म। एक डायलॉग था जब मैं तीस साल पहले जब मैं आई थी इंडस्ट्री में तो अनिल कपूर जी मुझे बोलते थे।
हाँ। अच्छा।
तो तभी मैं बहुत बहुत, बहुत काफ़ी मतलब बहुत पतली थी and I was doing 1942 and I to wear very short skirts and denim shorts and I was that hot chick.
हाँ। hmm hmm do share the pictures या <laughs>
हाँ I will share the pictures. तो अनिल कपूर हमेशा मुझे ये डायलॉग लाइक झकास you got nice legs क्या कर रही हो आज शाम को?
हाँ हाँ।
<laughs>
<laughs> ओहो, क्या बात।
ये मैंने ओम शांति ओम में भी डाला था। वो स्लीजी हीरोइन ना उसको बोलता है लुकिंग गुड बेबी क्या कर रही हो आज शाम को?
हाँ।
एंड she says खुदकुशी। <laughs>
यार भी बिजनेस जीवा फर्रुख, जल्दी जल्दी आपको डायरेक्ट करो और उस फिल्म में मैं हूं ना, तभी तो ओम शांति ओम कह पाऊंगा और तभी फाइनली मेरा भी हैप्पी न्यू ईयर होगा।
हाँ। चलो चलो।
तो ध्यान रखना इस बात को।
ओके then hundred percent.
लेकिन जाने से पहले क्या कहना है सारे व्यूअर्स को?
मुझे कुछ नहीं कहना है have a sense of humour Manish ये जो ओरिजिनल नाम का पॉडकास्ट है maniesh paul podcast इसे आप सुनते रहिए देखते भी है क्या?
यस। <laughs> हाँ, देखते भी है।
देखते भी है सुनते भी है और please get a sense of humour don't get offended by everything life is good have fun.
या या एब्सोल्युटली यार, या एब्सोल्युटली हैव फन, एंजॉय करो, मजे करो जैसे अभी किए हैं। और अगर मजे किए, एंजॉय किया तो सिंपल है यार, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो and keep watching the Maniesh Paul podcast.